भारत में 70 साल बाद चीता देखने को मिलेगा नामीबिया से 8 चीते 17 सेप्टेंबर को भारत के गवालियर में पहुँचे जिन में 5 मादा और 3 नर है मोधिजी ने अपने जनम दिन के मौके पर इन चीतों को मध्यपरदेश के कुनो नैशनल पार्क में छोड़ा तब से ये चीते एक चर्चा का विशे बने हुए हैं भारत के जंगलों में वैसे शेर, बाग, तेंस्वे आदी पाए जाते हैं 1947 में देश में आखरी बार चीता देखा गया था और 1952 में भारत सरकार द्वारा चीतों को एक विलुप्त जाती मतलब एकस्टेंट स्पीशित घोशित कर दिया गया था हाला कि अब लंबे समय बाद भारत में शेर, बाग, तेंदुवा के अलावा चीता भी देखने को मिलेंगे आज के वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि शेर, बाग, तेंदुवा और चीता इन में क्या डिफरेंस है क्योंकि इन सारे जानवरों को कहीं न कहीं एक जैसा ही समझा जाता है शेर की लंबाई करीबन साथ से आठ पीट के बीच होती है सबसे खास बात यह है कि शेर हमेशा जुन्ड में शिकार करते हैं चीता चीता दुनिया में सबसे तेज रफतार से दौडने वाला जानवर है यह करीब 120 किलोमीटर की रफतार से दौड लगाता है हाला कि यह कम दूरी के लिए ही दौडता है और शेर या बाग की तुलना में पतले होते हैं चीते का सिर थोड़ा छोटा होता है और पूरे शरीर पर काले काले धब्बे पाए जाते हैं इसके चहरे पर काली धारियां होती है चीते दिन में शिकार करना पसंद करते हैं और चीते दहाड नहीं लगाते हैं झाले होता है बाग यानि टाइगर बाग को पहचानना काफी असान है क्योंकि इसके शरीर पे लंबी-लंबी धारियां होती हैं ये शेर के मुकाबले काफी एक्टिव और पुर्तिले जीव हैं और इनके पंजे काफी मजबूत होते हैं इनका वज़न भी काफी अधिक होता है और ये अकेले शिकार करना पसंद करते हैं ये पानी में भी तैर सकते हैं और ज़्यादा तर चीन भारत सही पूर्वी एशियाई देशों में पाई जाते हैं इसके बाद तेंद्वा यानि लेपर्ड तेंद्वा भारत के कई हिस्सों में पाई जाते हैं और अक्सर ये रिहाशी इलाकों में भी पहुंच जाते हैं तेंद्वा और चीते करीब करीब एक जैसे ही दिखते हैं लेकिन चीते के शरीर पर गोल धब्बे पाई जाते हैं जबकि तेंद्वा के शरीर पर रोसेट शैली के अकार के धब्बे पाई जाते हैं तेंदुआ पेड़ों पर भी चड़ सकते हैं और ये अक्सर अपने शिकार को लेकर पेड़ पर चड़ जाते हैं तेंदुआ का सिर चीते के मुकाबले बड़ा और लंबा होता है और तेंदुआ दहारता वै गुराता भी है तो आज के वीडियो में हमने जाना डिफरेंस की आपके शेर, बाग, तेंदुए और चीते में क्या डिफरेंस है बने रहे हमारे साथ ऐसे इंट्रस्टिंग वीडियो को देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू सो मच जैहिंद झाल झाल झाल